नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे Sabka Knowledge यूट्यूब परिवार में स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे करवा चौथ अगर पत्नी को करना है खुश तो करें बस यो 10 काम। करवा चौथ का त्योहार आने वाला है, ऐसे में जितनी एक्साइटमेंट पत्नी के अंदर होगी उतनी की टेंशन पति को भी होगी कि करवा चौथ पर पत्नी को क्या गिफ्ट दें जिससे पत्नी खुश हो जाए। करवा चौथ सुहागनों के लिए बहुत खास दिन माना जाता है। इस दिन पत्नियां व्रत रखकर अपनी पति की लंबी उम्र के लिए दुआ करती हैं। ऐसे में पतियों का भी ये फर्ज बनता है कि वो पत्नी का ख्याल रखें और उन्हें अच्छा सा तोहफा दें। अगर आप अब तक कंफ्यूज हैं या नहीं सोच पाए हैं कि करवा चौथ पर पत्नी को कैसे खुश करना है तो हम आपकी मदद कर सकते हैं। इन 10 आसान तरीकों से आप अपनी पत्नी को खुश कर सकते हैं। करवा चौथ वाले दिन न करें झगड़ा। अगर आपका अपनी पत्नी से झगड़ा चल रहा है तो उस दिन उस झगड़े को नजरअंदाज करके पत्नी के साथ प्यार से पेश आएं। इससे आपकी पत्नी को अच्छा लगेगा। इसके अलावा कोशिश करें कि करवा चौथ पर पत्नी को नाराज ना करें। दे सकते हैं यो तोहफा। करवा चौथ के व्रत के बाद अगर आप अपनी पत्नी को उनकी पसंद की कोई चीज गिफ्ट करेंगे तो उन्हें अच्छा लगेगा। जरूरी नहीं कि आप ही जो गिफ्ट करें वो बड़ा तोहफा ही हो। आप अपनी बीवी की पसंद की कोई छोटी सी चीज भी उन्हें गिफ्ट कर सकते हैं जिससे उन्हें खुशी मिले। दिन पर बाहर जा सकते हैं क्योंकि करवा चौथ वाले दिन पूरा दिन पत्नी भूखी रहती है, इसलिए व्रत खोलने के बाद उन्हें दिन पर ले जाएं और उन्हें स्पेशल फील करवाएं। दिन पर आप अपनी पत्नी की पसंद का खाना ऑर्डर करें, इससे उन्हें अच्छा लगेगा। उनके साथ वक्त बिताएं। अगर मुमकिन हो सके तो करवा चौथ वाले दिन ऑफिस से छुट्टी ले लें और अपनी पत्नी के साथ वक्त बिताएं। उस दिन आपका घर में रहना आपकी बीवी को खुश कर सकता है। घर के काम में उनकी मदद करें। वैसे तो आमतौर पर पति घर का काम नहीं करते हैं, लेकिन कोशिश करें कि उस दिन घर के काम में अपनी पत्नी का हाथ बटाएं, क्योंकि पत्नी पूरा दिन व्रत के चलते भूखी रहती है। तो अगर आप उनके साथ घर के काम में हाथ बटाएंगे तो उन्हें अच्छा लगेगा और उन्हें थकान भी कम होगी। पत्नी को सरप्राइज दे सकते हैं। वैसे तो पत्नियों को हमेशा ही सरप्राइज अच्छे लगते हैं, लेकिन अगर आप करवा चौथ वाले दिन उन्हें कोई सरप्राइज देंगे तो उन्हें ज्यादा अच्छा लगेगा। उनके साथ आप भी व्रत रख सकते हैं। करवा चौथ का व्रत वैसे तो शादीशुदा महिलाओं के लिए होता है, लेकिन अब वक्त बदल गया है और पति पत्नी को समान माना जाता है। ऐसे में अगर आप भी अपनी पत्नी के लिए व्रत रखेंगे तो उन्हें अच्छा लगेगा। स्पेशल फोटोशूट करा सकते हैं। कहा जाता है कि लड़कियों को फोटो खिंचवाने का शौक लड़कों से थोड़ा ज्यादा होता है। अगर आपकी पत्नी को फोटो क्लिक करवाने का शौक है तो आप करवा चौथ वाले दिन उनके साथ एक अच्छा सा फोटोशूट करवा सकते हैं। ऐसा करने से आपकी बीवी खुश भी जाएगी और आपके पास एक अच्छी याद भी हमेशा के लिए तस्वीर में कैद हो जाएगी। पुराने दिनों को करें याद। अगर आपकी लव मैरिज हुई है तो आप इस दिन अपनी पत्नी से उन दिनों की बातें करें जब आप दोनों की शादी नहीं हुई थी। ऐसा करने से पत्नी को अच्छा लगेगा। पत्नी को स्पेशल फील कराएं। करवा चौथ का दिन किसी भी शादीशुदा महिला के लिए बहुत मायने रखता है। इस दिन हर महिला चाहती है कि उनके पति उन्हें स्पेशल फील कराएं। रोज से अलग कुछ ऐसा करें जिससे पत्नी को अच्छा लगे। जैसे अगर पत्नी की मर्जी हो तो आप उन्हें पसंद की जगह घुमाने ले जा सकते हैं, हैं मूवी देखने जा सकते हैं। तो दोस्तों, आपको हमारी इस वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और सब्सक्राइब करें Sabka Knowledge को। धन्यवाद।